आज की बजट में सबसे एहम जो बात और सबसे चिंता जनक बात ये है कि ये देश को करजे में डुबाने वाला बजट है देश की माली हालत को और करजे में डुबाने वाला बजट आज पेश किया गया है हम सब जानते हैं आकड़े सब के पास में हैं कि 2014 तक देश के उपर केंदर सरकार के उपर 53 लाख करोड का करजा था 53 लाख करोड के करजे को बढ़ा के पिछले दो कारेकाल में भारतिय जिन्ता पार्टी ने 1500 लाख करोड का किया तीन गुना और अब 15 लाख करोड का करजा और इसमें जोड़ा जा रहा है इस बज़ट के माध्यम से यानि कि देश के उपर 166 लाख करोड का करजा हो जाएगा इस बज़ट के बाद इस बज़ट की वज़ए से कुल मिलाके केंदर सरकार का 45 लाख करोड का बज़ट है जिसमें से 15 लाख करोड करजे का है तो देश को करजे में डुबोने का बज़ट भारति जिन्ता पार्टी लेकर आईए किसी भी अर्थशास्त्री से आप बात कर लो जिसको एकोनोमी की निचे जाने की थोड़ी भी समझ होगी वो आपको बता देगा कि जब जब सरकारें करजा लेती है तो महगाई बढ़ती है जब जब सरकारें पागलपन से करजा उठाती है तो बेरोजगारी बढ़ती है और जान नहीं हुआ तो कितनी महगाई बढ़ेगी यह तो आने वाला समय बताएगा लेकिन 15 लाख करोड के और करजे में डुबाया जाएगा देश को यह एक खतरनाक चीज मैं इसमें देख रहा हूं